इस Video में आपको बताऊंगा Reasoning के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। दोस्तों इन सब प्रश्नों को Solve करने के लिए इस Video में आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन प्रश्नों को बिना पेन उठाए Solve करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं Reasoning के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रश्न बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है और इस टाइप के कभी भी प्रश्न आए तो कैसे Solve कीजिएगा समझिएगा। प्रश्न कह रहा है दोस्तों, दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात कीजिए। लुप्त पद मतलब Missing number, यहाँ पे है ना प्रश्नवाचक चिन्ह, यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। तो इसके लिए दोस्तों क्या करते हैं, पहले हम देखते हैं, ये जैसे लिखा है ना टू थ्री फोर यानी दो सौ चौंतीस का संबंध जैसे इक्यासी से है, उसी प्रकार से दोस्तों वन फोर थ्री यानी कि एक सौ तैंतालीस का संबंध किससे होगा। इन चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शनों में से आपको बताना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले आप दोस्तों देखेंगे ये टू थ्री फोर का संबंध कैसे इक्यासी से, यानी कि दो सौ चौंतीस का संबंध कैसे इक्यासी से है। तो दोस्तों इसको क्या करेंगे, देखिएगा कैसे Solve किया जाता है। ये क्या है टू थ्री फोर, दो सौ चौंतीस में कौन कौन से अंक है, दो है, तीन है, चार है। इन सभी संख्याओं को आपस में जोड़ेंगे, two plus three plus four. अब देखिए दो तीन क्या हो जाएगा पांच, पांच चार क्या हो जाएगा दोस्तों नौ। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, नौ का स्क्वायर कर देंगे। नौ का स्क्वायर हो जाए क्या हो जाएगा दोस्तों, नौ गुणे नौ यानी इक्यासी, और इक्यासी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। यानी ये क्या किया दोस्तों, संख्याओं को आपस में जोड़ के स्क्वायर कर दिया। अब इसी प्रकार से दोस्तों आगे वाला जो संख्या आपको दिख रहा है इसको भी वही करेंगे। क्या है एक सौ तैंतालीस में वन है, फोर है, थ्री है, इसको भी क्या करेंगे आपस में दोस्तों हम जोड़ देंगे। वन प्लस फोर करेंगे फाइव, फाइव प्लस थ्री करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों एट, और एट का दोस्तों स्क्वायर करेंगे, आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर क्या होता है आठ ही ढाई चौसठ, आठ गुणे आठ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों चौसठ हो जाएगा। आठ का स्क्वायर क्या होता है चौसठ होता है ना, तो चौसठ इसका आंसर हो जाएगा। चौसठ किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के प्रश्न आपके दोस्तों पेपर में आएगा तो आप अच्छे से Solve कर लेंगे। दोस्तों क्या होता है प्रश्न में, प्रश्न के जो दिए रहते हैं संख्याओं, इन्हीं को आपस में जोड़ के स्क्वायर कर देता है। कभी कभी क्या कर देता है दोस्तों, क्यूब कर देता है, ठीक है। तो इसमें क्या किया, स्क्वायर किया है तो अगले संख्या का भी क्या करेंगे दोस्तों, स्क्वायर ही कर देंगे जोड़ के, ठीक है। जोड़ के स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों चौसठ आ जाएगा, और चौसठ क्या है दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन, दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यह भी प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है और इस टाइप के प्रश्न आए तो देखिएगा दोस्तों कैसे Solve किया जाता है। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, नीचे दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा। अगला पद मतलब प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे है ना, यहीं पे आपको बताना है इस सीरीज में यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। तो इसके लिए दोस्तों क्या करेंगे, पहले सीरीज की संख्याओं को आप ध्यान से देखेंगे। सीरीज से रिलेटेड कभी भी प्रश्न आए तो सीरीज की संख्याओं को अच्छे से देखना चाहिए। देखेंगे एक है, पाँच है, चौदह है, उसके बाद क्या है दोस्तों तीस, पचपन, इक्यानवे, प्रश्नवाचक चिन्ह। यानी सीरीज क्या है दोस्तों, क्रमशः आगे बढ़ रही है संख्याएं। अब देखेंगे दोस्तों, देखिएगा यहाँ पे दो चीज आपको दिखने को मिलता है। एक तो संख्याएं दोस्तों गुने में बढ़ रही होती हैं, गुने में जब बढ़ेंगी तो संख्याएं बहुत बड़ी होने लगती हैं, ठीक है। पचपन के बाद एक क्या होने लगती है, दो सौ होने लगती है, चार सौ होने लगती है, पांच सौ, ऐसे करीब में गुने में बढ़ती है, ठीक है। तो ये ज्यादा संख्याएं नहीं बढ़ रही है। जब ज्यादा अंतर नहीं होता दोस्तों तो हम इसका डिफरेंस देखते हैं, अंतर देखते हैं। एक और पांच के बीच कितने का अंतर है, एक से पांच हुआ यानी कि कितना बढ़ा है दोस्तों, चार बढ़ा है, समझिएगा। पांच से दोस्तों क्या हुआ है, चौदह हुआ है, यानी कितना बढ़ा है, चौदह से आप चाहे तो पांच, चौदह से आप पांच घटा लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कितना बढ़ा है, ठीक है। तो पांच से दोस्तों चौदह है तो कितना बढ़ा है, नौ बढ़ा है, ठीक है। चौदह से दोस्तों तीस हुआ है, इसमें कितना बढ़ा है, चौदह से तीस है तो कितना बढ़ा है दोस्तों, सोलह बढ़ा हुआ है, कितना बढ़ा हुआ, सोलह। और तीस से दोस्तों क्या है, पचपन हुआ है, तीस से पचपन हुआ है, इसमें कितना बढ़ा है, इसमें बढ़ा है पच्चीस। कैसे पता, पचपन से आप चाहें तो तीस घटा भी सकते हैं। और पचपन से दोस्तों क्या है, इक्यानवे हुआ है, पचपन से इक्यानवे हुआ है, इसमें क्या बढ़ा है दोस्तों, इसमें बढ़ा हुआ है छत्तीस। तो देखिएगा यहाँ देखने को दोस्तों आपको क्या मिल रहा है, चार बढ़ा है, नौ बढ़ा है, सोलह, पच्चीस, छत्तीस। ये क्या है दोस्तों, ये स्क्वायर है। किसके स्क्वायर है, ये दो का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर सोलह है, पच्चीस पांच का स्क्वायर है, छत्तीस छह का स्क्वायर है। आगे क्या होगा दोस्तों, सात का स्क्वायर, सात का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, उनचास होता है। आगे क्या बढ़ेगा, उनचास बढ़ेगा। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इक्यानवे में हम अगर उनचास दोस्तों जोड़ दे तो क्या हो जाएगा, इक्यानवे में नौ जोड़ेंगे तो सौ हो जाएगा और चालीस जोड़ेंगे तो एक सौ चालीस, यानी इक्यानवे में उनचास जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ चालीस हो जाएगा। एक सौ चालीस किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के प्रश्न आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। जब दोस्तों आपको अंतर कम लगे तो आप क्या करेंगे, इसका अंतर देखेंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई के सेंस में नहीं सोचेंगे, ठीक है। तो इसमें अंतर कम लगा है, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, छह का स्क्वायर, आगे आपका सात का स्क्वायर जोड़ दिए तो क्या हो गया दोस्तों, उनचास जोड़ दिए तो एक सौ चालीस इसका आंसर हो गया। तो इस टाइप के प्रश्न है दोस्तों आप बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है और इस टाइप के प्रश्न और आपके कभी भी एग्जाम में पूछा जाए तो आप कैसे Solve करेंगे समझिएगा। प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, moment, M O M E N T, M O M E N T शब्द के अक्षरों को कितने तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं। क्रमबद्ध कह रहा है, कितने तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं, यानी कितने तरह से अगल बदल के अक्षरों को लिख सकते हैं, कहने का मतलब ये चीज है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों इस टाइप के प्रश्न कभी भी पूछे कितने तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले मोमेंट के अक्षरों को देखेंगे। मोमेंट की जो शब्द है ना, इसमें कितने अक्षर हैं, मोमेंट के अक्षरों को देखेंगे। मोमेंट में कौन कौन सा अक्षर है, एक बार लिख के यहाँ समझाता हूँ, समझिएगा।
यम है, ओ है, फिर क्या है दोस्तों, यम है, फिर उसके बाद क्या है, ई है, उसके बाद क्या है दोस्तों, यन है, उसके बाद क्या है, टी है। तो अब इसे काउंट करेंगे मोमेंट में कुल कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। कितने अक्षर है दोस्तों मोमेंट में, कुल छह अक्षर है। छह अक्षर है तो इसको हम कैसे लिखेंगे दोस्तों, फैक्टोरियल सिक्स लिखेंगे। फैक्टोरियल सिक्स, फैक्टोरियल सिक्स ऐसे लिखा जाता है, समझिएगा। उसके बाद क्या लिखते हैं दोस्तों, बटा करते हैं, ठीक है, बटा करते हैं। अब देखेंगे दोस्तों मोमेंट में कितने अक्षर रिपीट किए हैं, यानी कि कितने ऐसे अक्षर हैं जो दो बार आए हैं या तीन बार आए हैं। तो इसमें दोस्तों देखेंगे दो बार एक ही अक्षर आया है जो कि यम है। यम यहाँ पे भी आया है और यम आपका यहाँ पे भी आया है, दिख रहा है ना। मोमेंट में यम क्या है दोस्तों, दो बार आया है। अगर जो दो बार नहीं आया तो सिर्फ फैक्टोरियल सिक्स ही लिखते, लेकिन इसमें क्या है दोस्तों, दो बार यम आया है। जब दो बार यम आया है तो इसको बटा में क्या लिखेंगे दोस्तों, फैक्टोरियल टू, ठीक है। देखिएगा कैसे लिखते हैं दोस्तों, मोमेंट के कुल अक्षरों को काउंट कर लेंगे, जितने अक्षर होंगे उसको क्या लिखेंगे, फैक्टोरियल सिक्स, और बटा में क्या लिखेंगे दोस्तों, जितने अक्षर आपके रिपीट किया है। तो रिपीट इसमें कितने अक्षर किया है, एक अक्षर रिपीट किया है दो बार, कितने बार, दो बार, तो इसे क्या लिख देंगे दोस्तों, फैक्टोरियल टू। अब देखिएगा दोस्तों फैक्टोरियल सिक्स का मतलब क्या होता है, समझिएगा। फैक्टोरियल सिक्स का मतलब होता है दोस्तों छह गुणे पांच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, कहां तक दोस्तों, एक तक। इसे क्या करेंगे दोस्तों, इसको गुणनखंड करते हैं, छह गुने पांच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक, फैक्टोरियल सिक्स का मतलब ये हुआ। और फैक्टोरियल टू का मतलब दोस्तों क्या होगा, बटा कर देंगे। फैक्टोरियल टू का मतलब हो जाएगा दो गुने एक, कहां तक, ऐसे, इसका मतलब ऐसे होता है, ऐसे गुणनखंड इसका किया जाता है, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको आप कटा लेंगे, दो गुने एक नीचे दिख रहा है ना, दो गुने एक वहां पे लास्ट में ऊपर दिख रहा है, ये वाला आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, कैंसिल हो जाएगा। अब फिर जितना बचा, अब इसको आपस में गुणा करेंगे, छह गुने पांच क्या हो जाएगा, छह पच्चे तीस, और तीस गुने चार करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। तीस गुने चार करेंगे तीन चौको बारह, एक सौ बीस हो जाएगा। और एक सौ बीस गुने तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह दिया छत्तीस, जीरो बढ़ जाएगा, तीन सौ साठ। इसको आपस में गुणा करेंगे तो तीन सौ साठ हो जाएगा। तो मोमेंट के अक्षरों को दोस्तों कुल तीन सौ साठ तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं। तीन सौ साठ किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है। आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के प्रश्न आपके पेपर में पूछा जाएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। करना क्या है दोस्तों, आप इसे बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते थे, बस इसको काउंट करना है मोमेंट में कुल कितने अक्षर हैं। ऐसे कोई भी प्रश्न आए तो क्या करेंगे दोस्तों, आप काउंट करेंगे कुल कितने अक्षर है। जैसे इसमें छह अक्षर है तो इसको क्या लिख देंगे दोस्तों, फैक्टोरियल सिक्स, और इस और कितने अक्षर रिपीट किया है, यम दो बार है तो बट्टा में क्या लिख देंगे, फैक्टोरियल टू। और फैक्टोरियल सिक्स का मतलब आपको बताया दोस्तों क्या होगा, छह गुने पांच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक, और फैक्टोरियल दो का मतलब क्या हो जाएगा, दो गुने एक, और दो गुने एक से दो गुने एक कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद आपस में गुणा किए तो क्या आ गया दोस्तों, तीन सौ साठ। तो यानी कि मोमेंट के शब्द के जो मोमेंट शब्द के जो अक्षर है उसको कुल दोस्तों तीन सौ साठ तरह से क्रमबद्ध हम कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों जो नए स्टूडेंट हैं उनको मैं बता दूं दोस्तों, ये पंचम पब्लिशर की ई बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एस सी की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस ई बुक में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट करते हैं। दोस्तों इस ई बुक में आपको दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस दस वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इस ई बुक को लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों पंचम पब्लिशर ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये ई बुक आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस ई बुक को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक के थ्रू दोस्तों आप इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक है पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है दोस्तों पंचम पब्लिशर का कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस ई बुक को दोस्तों मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं वो काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप अवश्य पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है Missing number से, और ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है और इस टाइप के भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए चौथा प्रश्न कह रहा है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। लुप्त संख्या मतलब Missing number कहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे कॉर्नर पे आपको प्रश्नवाचक चिन्ह दिख रहा होगा, यहीं पे दोस्तों आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। तो इसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, देखिएगा दो मेथड होता है। पहला जो मेथड होता है दोस्तों, या तो हम प्रश्न को ऐसे सॉल्व करें या तो प्रश्न को हम ऐसे सॉल्व करें। और आपको पहले भी बताया हूं दोस्तों, अगर जो संख्या आपको नीचे यहाँ पे बड़ी दिखने लगे, यहाँ पे बड़ी दिखने लगे तो प्रश्न को ऐसे सॉल्व किया जाता है। अगर जो संख्या यहाँ पे बड़ी दिखने लगे तो आपको ऐसे सोचना चाहिए। क्या होता है दोस्तों, 99% केस में प्रश्न ऐसे ही सॉल्व होता है। तो इसमें संख्या आपको कैसे बड़ी दिख रही है दोस्तों, साइड में बड़ी दिख रही है, तो इस प्रश्न को हम ऐसे सोचेंगे। सोचने का तरीका देखिएगा, ऐसे आप सोचेंगे तो जल्द से जल्द इसका क्या होता है दोस्तों, आंसर मिलने लगता है। ठीक है, तो देखिए इसको हम क्या करेंगे, पहले आप चाहें तो दोस्तों ऐसे भी सोच सकते हैं। ऐसे सोचने का मतलब है, कहने का मतलब है आठ और बारह को क्या करें कि दस हो जाए। अगर जो दोस्तों हम बोले आठ और बारह को प्लस कर दीजिए, आठ बारह बीस हो जाएगा, बीस का आधा कर लीजिए तो नीचे आपका दस हो जाएगा। ठीक है, यही प्रक्रिया आगे वाले के साथ भी होना चाहिए। सत्रह और पांच को क्या करें दोस्तों, जोड़ देंगे तो सत्रह पांच दोस्तों क्या हो जाएगा, सत्रह पांच आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सत्रह तीन बीस और दो बाईस, बाईस का आधा क्या हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, सत्रह पांच हो जाएगा आपका बाईस, और बाईस का आधा करेंगे तो ग्यारह, लेकिन यहाँ तेरह दिया है, तो ये प्रश्न दोस्तों ऐसे सॉल्व नहीं होगा। अब क्या करेंगे दोस्तों, इस प्रश्न को हम सोचेंगे कैसे, समझिएगा। इस प्रश्न को दोस्तों हम सोचेंगे ऐसे, यानी कि आठ और सत्रह को क्या करें कि तैंतीस आ जाए, आठ और सत्रह को क्या करे कि तैंतीस आ जाए, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों आठ प्लस सत्रह, आठ और सत्रह को दोस्तों जोड़ेंगे तो क्या होगा, सत्रह तीन बीस पाँच पच्चीस, क्या हो जाएगा, आठ सत्रह को जोड़ेंगे पच्चीस, यहाँ पे लिया क्या है दोस्तों तैंतीस, और इसमें क्या जोड़े कि तैंतीस हो जाए दोस्तों आठ, ठीक है। यानी कि क्या कर रहे हैं दोस्तों, इन दोनों को तो जोड़ा ही फिर आठ जोड़ दिया, समझ रहे हैं ना, यानी कहने का मतलब समझिएगा, अभी समझा रहा हूं आपको अच्छे से। यानी कि इसमें क्या किया पच्चीस, अब देखिएगा दोस्तों बारह प्लस पांच क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह पांच क्या हो जाएगा सत्रह, अब क्या जोड़े कि उनतीस हो जाए, यानी कि बारह और जोड़ देंगे, प्लस बारह और जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये उनतीस हो जाएगा। यानी कहने का मतलब है दोस्तों ये चल कैसे रहा है, आठ का दो गुना, आठ का दो गुना क्या होगा सोलह, और सोलह प्लस ये कर दे रहा है सत्रह, सोलह प्लस सत्रह दोस्तों क्या हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस होगा ना, तैंतीस ये हो गया। बारह का दोस्तों दो गुना करेंगे, बारह का दो गुना करेंगे तो क्या होगा दोस्तों चौबीस, यानी कि जो पहला ये संख्या दिख रहा है ना बारह, इसका दो गुना कर दे रहा है और इसको जियो का त्यों जोड़ दे रहा है, अब प्लस पांच जोड़ देंगे, चौबीस और पांच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों उनतीस हो जाएगा, और उनतीस यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसी प्रकार से तीसरे वाले के भी साथ यही अपनाएंगे, दस का दोस्तों दो गुना करेंगे तो क्या होगा बीस हो जाएगा, और इसी में प्लस तेरह जोड़ देंगे, ठीक है। बीस और तेरह दोस्तों जोड़ेंगे तो क्या होगा बीस दस तीस तीन तैंतीस होता है ना, बीस तेरह जोड़ेंगे तैंतीस हो जाएगा। तो यहाँ पे भरा जाने वाला दोस्तों संख्या क्या हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा, क्या होगा तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर दोस्तों डी में दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, और ऐसा भी प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। क्या किया है एक बार और समझा देता हूं दोस्तों, इसका दो गुना और प्लस ये आठ दूना का सोलह सत्रह तैंतीस हो गया, बारह दूना का चौबीस प्लस पांच कर देंगे उनतीस हो गया दोस्तों, दस दूना के बीस प्लस तेरह कर देंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस ऑप्शन नंबर डी में आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो इस टाइप के प्रश्न आए तो दोस्तों आप ऐसे सॉल्व कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और इसके लिए दोस्तों आपको पेन पेपर उठाने की जरूरत नहीं है, बिना पेन उठाए इस प्रश्न का आंसर की दिया जाता है। कैसे तो समझा रहा हूं। और अगला प्रश्न देखने से पहले आपको दोस्तों बता दूं, अगर दोस्तों आप मैथ में वीक हैं, मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज दोस्तों पढ़ना चाहते हैं, तो दोस्तों आपके लिए मैं एक चैनल बनाया हूं जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों उस चैनल पर मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूं, जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज पढ़ा रहा हूं। कुछ दिनों में दोस्तों वहां जब आपकी मैथ की सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी तो आप भी दोस्तों मैथ के प्रश्नों को सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो मैथ में आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है तो उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। तो देखिएगा दोस्तों पांचवा प्रश्न, आप पांचवा प्रश्न देख ही रहे हैं तो आपको प्रश्न जब अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑन कर लीजिए, ताकि जितने भी दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसको नोटिफिकेशन मिले, ठीक है।
नोटिफिकेशन कब मिलेगी, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस किए रहेंगे, ठीक है। मैं वही क्वेश्चन दोस्तों आपको डेली कराता हूं जो आपके प्रश्न में बार बार पेपर में पूछे जाते हैं। तो देखिए पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न पहले समझिएगा। प्रश्न कह रहा है दोस्तों 12 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी यानी कि 12 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी को शुक्रवार था, तो निम्नलिखित में से कौन सा दिन 12 जनवरी 1981 को होगा? ऐसे प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, पहले देखा जाता है, इसको मैं समझा देता हूं। पहले आपको दोस्तों ये मालूम करना होता है कि इसमें सामान्य वर्ष कौन है, कौन लीप ईयर है। सामान्य वर्ष क्या होता है दोस्तों, जिसमें फरवरी माह 28 दिन का होता है। और आपको पता होगा दोस्तों एक लीप ईयर होता है जिसमें फरवरी माह क्या होता है दोस्तों, 29 दिन का होता है। पिछले वीडियो में इसे बताया था दोस्तों सामान्य वर्ष कैसे निकाला जाता है, लीप वर्ष कैसे निकाला जाता है। यहाँ पे भी आपको बता देता हूं दोस्तों, जो दिन क्या होता है दोस्तों, 365 दिन का होता है। यानी कहने का मतलब है दोस्तों जो साल, जैसे समझिएगा साल यहाँ पे दिन नहीं, यहाँ पे साल समझ लीजिए। जो ये दोस्तों साल है, ये चार से अगर जो मैं इसमें उन्नीस सौ उन्यासी है, चार से भाग करूं, पूरा पूरा विभाजित नहीं होगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सामान्य ईयर हो जाएगा। अगर जो दोस्तों यहाँ पे मैं कह लूं उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी के बीच में पड़ेगा ना, तो 1980 क्या होगा दोस्तों, ये चार से पूरा पूरा दोस्तों इसमें भाग चला जाएगा। जब पूरा पूरा भाग चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, लीप ईयर। लीप ईयर में क्या होता है दोस्तों, तीन सौ छाछठ दिन होता है। क्या होता है दोस्तों, तीन सौ छाछठ दिन होता है। जबकि सामान्य वर्ष में दोस्तों क्या होता है, तीन सौ पैंसठ दिन होता है। लीप ईयर में तीन सौ छाछठ दिन क्यों होता है, क्योंकि फरवरी माह क्या हो जाता है दोस्तों, उनतीस दिन का, यही एक दिन बढ़ जाता है। अब यहाँ पे समझिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो समझने वाली बात है, अब देखिए बारह जनवरी क्या है, बारह जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी को शुक्रवार था। देखिएगा यहाँ लिख दे रहा हूं बारह जनवरी, बारह जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी को दोस्तों क्या है, शुक्रवार था। क्या था, यहाँ पे देखिए लिख दे रहा हूं, शुक्रवार था। क्या था दोस्तों, शुक्रवार था। तो निम्नलिखित में से कौन सा दिन बारह जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को, तो बताइए दोस्तों बारह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को क्या होगा, उन्नीस सौ अस्सी को क्या होगा, एक दिन बढ़ जाएगा। क्या होगा दोस्तों, एक दिन इसमें बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा कि तीन सौ पैंसठ दिन का दिन होता है। क्या होता है दोस्तों, तीन सौ सामान्य वर्ष है ना, उन्नीस सौ क्या से उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ अस्सी तक, ठीक है। अभी बारह जनवरी की बात हो रही है उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है। फरवरी के बाद होता तो एक दिन और बढ़ जाता, दो दिन बढ़ता, लेकिन क्या है दोस्तों बारह जनवरी की बात हो रही है तो तीन सौ पैंसठ दिन इसमें एक दिन क्यों बढ़ता है यह भी मैं आपको बता रहा हूं। इसको तीन सौ पैंसठ को दोस्तों सात से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, बावन सप्ताह प्लस एक दिन होता है। बावन सप्ताह तो जो कहते हो जाएगा, एक दिन जो होता है वो आपका बढ़ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, बारह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को दोस्तों क्या हो जाएगा, शनिवार हो जाएगा। क्या होगा, शनिवार हो जाएगा। अब मैं बता रहा हूं दोस्तों ये उन्नीस सौ अस्सी जो है ये क्या है दोस्तों, लीप ईयर है। यानी उन्नीस सौ अस्सी में क्या होगा दोस्तों, पूरे साल के दिन क्या होंगे, तीन सौ दिन के होंगे। कितने दिन के होंगे दोस्तों? तीन सौ छाछठ दिन का होगा। अब आगे वाले साल में दोस्तों 12 जनवरी यहाँ पे पूछा है 1981, क्या पूछा है? 12 जनवरी 1981। तो इसमें फरवरी माह कितने दिन के हो जाएंगे दोस्तों? 1980 में 29 दिन के हो जाएंगे। और 12 जनवरी 1981 पूछ रहा है, तो यानी कि इसमें क्या बढ़ेगा दोस्तों? दो दिन बढ़ जाएगा। कितना दिन दोस्तों बढ़ेगा? दो दिन बढ़ेगा। तो शनिवार में दो दिन जोड़ेंगे तो क्या होगा? रविवार, सोमवार। तो 12 जनवरी 1981 को दोस्तों क्या हो जाएगा? सोमवार हो जाएगा। सोमवार किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। आपका ऑप्शन नंबर बी क्या होगा दोस्तों? सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। अब देखिएगा मैं समझाता हूं दोस्तों, इसमें क्यों आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं, ये तो आपको बेसिक चीजें रही जो मैं आपको समझाया। अब मैं उम्मीद करता हूं आप समझे भी होंगे अच्छे से। देखिए 12 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी को शुक्रवार था, तो दोस्तों 12 जनवरी 1980 को क्या हो जाएगा दोस्तों? शनिवार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शनिवार हो जाएगा। अब 12 जनवरी 1981 को पूछ रहा है, यानी बीच में एक साल का गैप है ना ये 1980, 1980 को क्या होगा? शनिवार। और 12 जनवरी 1981 को क्या हो जाएगा दोस्तों? सोमवार हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? सोमवार होगा। सोमवार ऑप्शन नंबर बी में आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्यों सोमवार होगा? क्योंकि जो 1900 दोस्तों अस्सी है, ये क्या है दोस्तों? ये एक लीप ईयर है, इसमें तीन सौ छाछठ दिन होंगे। कितना होगा दोस्तों? तीन सौ छाछठ दिन। इसमें क्या होगा दोस्तों? डायरेक्ट दो दिन बढ़ जाएगा। अगर जो सामान्य वर्ष की बात करें तो उसमें क्या होगा दोस्तों? एक दिन बढ़ेगा, क्योंकि 365 दिन होता है। 365 दिन का मतलब बावन सप्ताह प्लस एक दिन, और तीन सौ छाछठ दिन का मतलब लीप ईयर का मतलब होता है बावन सप्ताह प्लस दो दिन, ठीक है। तो इसमें प्लस दो दिन होगा, ठीक है। 1900 यहाँ पे 80 से 1981, समझिएगा यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे क्या लिखा है? उन्नीस सौ उन्यासी है। क्या है? उन्नीस सौ उन्यासी है। फिर क्या होगा दोस्तों? 1980 होगा। फिर दोस्तों क्या होगा? 1981 होगा। तो उन्नीस सौ उन्यासी से 1980 तक क्या होगा दोस्तों? एक दिन बढ़ेगा, यानी यहाँ शुक्रवार है तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? शनिवार। अब 1980 से 1981 में क्या हो जाएगा दोस्तों? दो दिन बढ़ जाएगा। शनिवार के बाद क्या हो जाएगा? शनिवार के बाद दोस्तों रविवार, रविवार के बाद सोमवार, दो दिन बढ़ जाएगा तो सोमवार। तो 12 जनवरी दोस्तों 1981 को पूछ रहा है, तो आंसर हो जाएगा दोस्तों सोमवार, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो आप बिना पेन उठाए भी इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। और ये।